हलो दोस्तों, मैं हूरिया और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी गाजर के जूस से होने वाले फायदों के बारे में गाजर के जूस में कम कैलरीज होती है और ये बिटमिन और मिन्डल से भरपूर होती है ये औरेंज कलर का जूस बहुत टेस्टी होता है और इसे आप घर बैटे ही आसानी से बना सकते हैं इसके अलावा अगर आप चाते हैं कि आपकी स्किन हमेशा चमकदार बनी रहें बाल हमेशा शाइन करें और ब्लड शुगर हमेशा कंटोर में रहें तो गाजर को अंदेखा ना करें तो चलिए जानते हैं गाजर के जूस से होने वाले फाइदों के बारे में गाजर के जूस में बीटा के रोटीन और लिूटीन पाया जाता है जो आखों की रोश्नी को बढ़ाता है साथ ही ये मोत्या बिन और रतौंदी से बचाते हैं गाजर के रस में भरपूर मात्रा में अंटी ओक्सिदिन्स और न्यूट्रियन्स पाया जाता है साथ ही इसमें विटमिन C भी होता है इसलिए ये इम्यून सिस्टिम को स्ट्रॉंग बनाने में मदद करता है साथ ही ये शरीर को बिमारियों से भी बचाता है गाजर के रस में केरोटिनॉइट पाया जाता है जो शरीर के शुगर लेवल को बैलेंस रखने में मदद करता है इसलिए ये डाइबेटीस के पेशिंस के लिए बहुत फायदेमन होता है गाजर के जूस में पाया जाने वाला अंटी ओक्सिडन्स, विटमिन A और विटमिन C जैसे तत्व स्किन को संड्रेस से होने वाले डामेज से बचाते है अगर शरीर में विटमिन A की कमी होती है तो स्किन, नाखून और बाल तीनों ही ड्राय हो जाते है गाजर का जूस पीने से पुरुषों को काफी फायदा मिलता है गाजर खाने या फिर इसका जूस पीने से पुरुषों की मरदाना शक्ती को बढ़ाने में मदद मिलती है खाना खाने के 20 मिनिट पहले गाजर का जूस पीना चाहिए क्यूंकि ये एक बहुत ही अच्छा appetizer होता है जो digestive system को active रखता है गाजर का juice पीने से urine ठीक से पास होता है साथ ही गाजर का हलवा खाने से urine में से calcium और phosphorus आना बंध हो जाता है अगर आप गठिया से ग्रस्थ है तो इसको दूर करने के लिए आपको गाजर का juice जरूर पीना चाहिए क्यूंकि इसमें vitamin C भरपूर मात्रा में पाय जाता है गाजर का juice पीने से खून साफ रहता है जिससे खून से संबंदित कोई भी बिमारी नहीं होती गाजर का juice कोलेस्टोल के लेवल को कम करता है इसलिए रात को डिनर के बाद गाजर का juice जरूर पीना चाहिए इसी के साथ गाजर के juice के फायदों पर बना हमारे ये special वीडियो यही समाप्त होता है इसी तरह के और देशी नुस्खों के बारे में जानने के लिए अभी हमारा चैनल एमाम दस्ता को सब्सक्राइब करें और अपनी friends और family के साथ शेर करना ना भूले एमाम दस्ता चैनल का मकसद है बड़ी से बड़ी बिमारी को दूर भगाना और छोटी से छोटी बिमारी को पास ना आने देना So take care and stay healthy